לל कि मैं आनके गजा है मैंने औलडि अपनी टाइजन में एक मی्यूजिक को डॉप कर दिया है अपने सिंपली यहां से एक अडर्जेस में लिए क्रिए करे नहीं है डाइट करने के बाद आपने इसको डॉप करना है रिफ ix में जाकर पर आपने सर्च करना है direction blur इसको अपने adjust में लिए पर drop कर देना है और आपने चले जाना है effects का इंट्रोल में यहां पर आपके fs blur length की एक option है यहां से आप जितना blur करना चाहते हैं उसके हिसाब से adjust कर सकते हैं मैं अब इसको 25 to 30 कर रहा हूं अब आपने अपने keyboard से एक frame move करना है और एक cut लगाना है जितना आपको इस effect के length चाहिए आप उतने length में इसको avail कर सकते हैं मैं भी just इतना ही पनागर बाकी delete कर रहा हूं adjust में लिए और इनके जो mid में एक एक frame है मैं इनको भी delete कर रहा हूं तो यह मेरे मैंने तीन इनको adjust कर लिया अब मैं इन तीनों को simply मैं यहां से alt press किया है और मैं इनके copy rate करके उदर उदर place कर दूँगा जीतर जीतर इसकी beat already मेरे music ही है